Hello everyone, welcome to our channel Pharmacy Updates. Be up to date with pharmacy update. आज हम बात करने वाले हैं एक इम्पोर्टेंट नोटिस के बारे में, एक इम्पोर्टेंट सर्कुलर के बारे में जो कि जारी किया गया है फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा। इसमें हम बात करने वाले हैं रिलेटेड टू रजिस्ट्रेशन। जो भी हमारे डिप्लोमा के कोर्सेज किए हुए बच्चे हैं, जो diploma in pharmacy second year के पास आउट बच्चे हैं, उनके रजिस्ट्रेशन के परिप्रेक्ष्य में ये नोटिस आपके पीसीआई ने जारी किया है। तो कुछ इस तरह का आपकी स्क्रीन पे नोटिस दिख रहा होगा, आप देख सकते हैं इस तरह का नोटिस आपको मिल जाएगा पीसीआई की साइट पे। फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया ने ये नोटिस जारी किया है। तो अब बात करते हैं इस नोटिस में है क्या। ये सर्कुलर सभी यूनिवर्सिटीज़ एग्जामिनेशन अथॉरिटीज़ को जारी किया गया है जो भी D.Pharm एग्जामिनेशन कराते हैं। इस सर्कुलर का सब्जेक्ट है practical training done by D Pharm students. PCI ने ये कहा है कि इस सब्जेक्ट में उन्होंने विचार किया है एज पर रेगुलेशन, जो कि कुछ इस प्रकार से हैं। काउंसिल ने एक सर्कुलर भी जारी किया था 9 जुलाई 2020 को और एक सर्कुलर जारी किया था 3 फरवरी 2021 को, जिसमें उन्होंने प्रैक्टिकल ट्रेनिंग ड्यूरिंग कोविड-19 से रिलैक्सेशन दिया था। उसी के बारे में उन्होंने एक बात क्लियर करते हुए ये सर्कुलर जारी किया है, जिसमें जो स्टूडेंट्स ने ड्यूरिंग पेंडेमिक अपनी ट्रेनिंग पूरी कर ली है उनके ही रजिस्ट्रेशन करे जाएंगे और बाकी के स्टूडेंट जिनकी पेंडेमिक सिचुएशन की वजह से ट्रेनिंग पूरी नहीं हो पाई है उनको रजिस्ट्रेशन की सुविधा उपलब्ध नहीं रहेगी, वो अपने रजिस्ट्रेशन नहीं करा पाएंगे। साथ ही पीसीआई ने अपने एजुकेशन रेगुलेशन 1991 के रेगुलेशन नंबर 6 जो कि डिप्लोमा फार्मेसी के संबंध में है का रेफरेंस देते हुए कहा है कि D.Pharm फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर पूरा करने के बाद कम से कम 500 घंटे जो कि 3 महीने से कम की ना हो कि प्रैक्टिकल हॉस्पिटल ट्रेनिंग करना अनिवार्य होगा। रेगुलेशन 20 के अनुसार जो छात्र D.Pharm सेकेंड ईयर पास होने के बाद ही हॉस्पिटल ट्रेनिंग कर सकते हैं। रेगुलेशन 22 ऑफ एजुकेशन रेगुलेशन 19(1 के अनुसार हॉस्पिटल ट्रेनिंग पूरी करने के बाद ही डिप्लोमा फार्मेसी का सर्टिफिकेट दिया जाएगा। बोर्ड या संबंधित यूनिवर्सिटी के द्वारा ये सर्टिफिकेट स्टूडेंट्स को जारी किए जाएंगे। ये सर्टिफिकेट सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट को जारी होंगे जो कि D.Pharm फर्स्ट ईयर में और सेकेंड ईयर में पास हुए होंगे और साथ ही जैसा कि पहले ही बताया कि 3 मंथ की ट्रेनिंग उनकी अनिवार्य है। उसी में पीसीआई ने अपने सर्कुलर में क्लियर लिखा है कि practical hospital training D pharm course का ही पार्ट है, जिसे पूरा किए बिना D.Pharm कोर्स का सर्टिफिकेट जारी नहीं किया जाएगा। साथ ही पीसीआई ने सभी यूनिवर्सिटीज़ और एग्ज़ामिनेशन अथॉरिटीज़ को सख्त निर्देश दे दिए हुए हैं कि वो एजुकेशन रेगुलेशन 1991 और एजुकेशन रेगुलेशन 2020 का पालन कड़ाई से करें और जो भी उसमें निर्देश दिए गए हैं उसी के अनुसार पालन करते हुए बच्चों को सर्टिफिकेट प्रोवाइड कराएँ। तो पीसीआई ने अपना ये सर्कुलर निकाल के सारे कन्फ्यूज़न को क्लियर करते हुए स्टूडेंट को ये इन्फॉर्मेशन दे दी है कि जो भी स्टूडेंट आपके हैं D.Pharm और BPharm किसी भी यूनिवर्सिटी के, किसी भी कॉलेज के या फिर कोई भी जो एग्जामिनेशन अथॉरिटीज़ हैं जो भी कंडक्ट कराते हैं एग्जामिनेशन, वो इस बात को ध्यान में रखते हुए उनको सर्टिफिकेट जारी करें। स्टूडेंट्स ने फ़र्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के एग्ज़ामिनेशन को क्लियर किया है कि नहीं, और साथ ही उन्होंने जो थ्री मंथ्स की ट्रेनिंग है यानी कि 500 घंटे की ट्रेनिंग जो कि थ्री मंथ से कम की नहीं होनी चाहिए, हॉस्पिटल प्रैक्टिकल ट्रेनिंग वो ज़रूर से करें। जो बच्चों ने हॉस्पिटल ट्रेनिंग कर ली है ड्यूरिंग पेंडेमिक सिचुएशन भी किसी भी तरीके से उन्होंने ये पॉसिबल कर दिखाया है कि उस सिचुएशन में भी उन्होंने हॉस्पिटल में ट्रेनिंग करी है और अपनी ट्रेनिंग जारी रखते हुए वहाँ के ट्रेनिंग सर्टिफिकेट उनको मिल चुके हैं। उनके लिए खुशखबरी की बात है क्योंकि उनके यूनिवर्सिटी, उनके कॉलेजेस उनको सर्टिफिकेट जल्द ही जारी कर देंगे और वो साथ ही साथ वो बच्चे अपना registration पीसीआई में कराने पाएंगे और रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट कहलाएंगे। लेकिन वो बच्चे, वो स्टूडेंट्स जो कि अपनी hospital training during pandemic situation नहीं कंप्लीट कर पाए थे, वो अपनी ट्रेनिंग को कंप्लीट करने का प्रयास करें। उनकी ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद ही आपको सर्ट आपको सर्टिफिकेट मिल पाएगा। बिना ट्रेनिंग आप कंप्लीट किए हुए सर्टिफिकेट आप अप्लाई नहीं कर सकते। सर्टिफिकेट के लिए कोई भी आपको यूनिवर्सिटीज़, कोई भी एग्जामिनेशन अथॉरिटी आपको सर्टिफिकेट नहीं प्रोवाइड कराएगी। और अगर आपसे कोई ये कहता है कि आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा तो आप उसके बहकावे में ना आए। इस सर्कुलर को ध्यान में रखते हुए आप अपनी ट्रेनिंग को जल्द से जल्द कंप्लीट करने का प्रयास करें और सर्टिफिकेट हासिल करके रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट बन जाएं। होपफुली ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो में दी गई हुई इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल रही होंगी, आपके काम आई होंगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और साथ ही be up to date with Pharmacyupdates.